नमस्ते बच्चों, कैसे हैं आप सब? क्या आपको इतिहास के बारे में जानना अच्छा लगता है? अगर हम ध्यान से और समझ कर इतिहास पढ़ते हैं, तो हमें बहुत सारी रहस्यमई बातों के बारे में पता चलता है. आज हम इतिहास का दूसरा अध्याए भारत में राष्ट्रवाद पढ़ेंगे. पहले बच्चों जान लेते हैं कि ये राष्ट्रवाद होता क्या है? राष्ट्रवाद का अर्थ है अपने देश के साथ प्रेम. हम जो भी करें अपने देश के हित में करें. अगर हम ऐसी भावना रखें तो ये भावना राष्ट्रवाद कहलाती है. इस अध्याए में हम पढ़ेंगे कि भारत में राष्ट्रवाद का उदे कब और कैसे हुआ? पिछले अध्याए में आपने पढ़ा होगा कि राष्ट्रवाद का उदे सबसे पहले यूरोप में हुआ था. वहाँ पर एक के बाद एक कई राष्ट्रे राज्यों का निर्मान हुआ. लोगों की सोच बदलने लगी. वे समझने लगे कि वे कौन है, उनकी पहचान क्या है. उनमें अपने राष्ट्र के प्रती लगाव पैदा होने लगा. और देश से जुड़े नए-नए प्रतीकों का प्रियोग किया जाने लगा, नए-ने गीत आने लगे और इस सब ने राष्ट्रवाद की प्रिक्रिया को बहुत बढ़ावा दिया. और ये प्रिक्रिया बहुत देर तक चली. और धीरे-धीरे राष्ट्रवाद की ये भावना आस-पास के देशों में भी पनपने लगी. भारत में राश्टरवाद का जनम अंग्रेजी शासन के खिलाफ होने वाले आंदोलन के चलते हुआ लोग अंग्रेजों की दमनकारी नितियों से परिशान हो चुके थे और अपनिवेशिक शासकों के खिलाफ संघर्ष करते हुए वे अपनी एकता की ताकत को पहचानने लगे थे लेकिन सभी वर्गों और समूहों पर उपनिवेश्वाद का एक जैसा असर नहीं हुआ था और इसलिए उनके लिए अजादी के माईने भी अलग-अलग थे ऐसे में महात्मा गांधी ने अलग-अलग समूहों को साथ लाने का प्रयास किया और एक विशाल आंदोलन चलाया लेकिन इसके बावजूद भी उन समूहों में कभी-कभी आपसी तकराव दिखाई देता था बच्चो इससे पहले भी आपने भारत में राष्ट्रवाद के बारे में पढ़ा होगा आज के अध्याय में हम 1920 के दशक से आगे के भारत के स्वतिंत्रता संग्राम के बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह उस समय लोगों में राष्ट्रवाद की भावना पैदा करने का प्रियास किया गया किस तरह उन्हें एक साथ लाने की कोशिश की गई और जिसके वज़े से आज हमें अजादी मिल चुकी है तो बच्चो चलो शुरू करते हैं और पढ़ते हैं पहला भाग पर अंग्रेजों का शासन था युद के कारण अंग्रेजों की रक्षा व्याय में भारी विद्धी हो गई और इसके लिए कई करजे लिए गए और इसकी भरपाई करने के लिए कर बढ़ा दिये गए सीमा शुल्क भी बढ़ाया गया सीमा शुल्क क्या होता है बच्चो जैसे कोई चीज हमारे देश में आ रही है या बाहर जा रही है इन आयात और निर्यात करने वाली चीजों पर लगाया गया कर सीमा शुल्क कहलाता है जिसकी वजह से भारतियों को कई समस्याओं का सामना करना पड़ा सबसे जादा परिशानी गरीबों को उठानी पड़ी आपको पता है बच्चों कि 1913 से लेकर 1918 तक चीजों की कीमतें बहुत बढ़ गई लगभग दोगनी हो गई थी यही नहीं उस समय लड़ाई के चलते गाउं के जवानों को जबरन अंग्रेजी सेना में भरती किया जा रहा था इसके इलावा 1921 के दौरान बहुत फसल बरबाद हो गई थी जिसकी वजह से लोगों को खानपान में भी बहुत समस्या आ रही थी यह क्या कम था कि उस समय एक और समस्या ने जनम ले लिया बचो फ्लू की बिमारी फैल गई और 1921 की जनगर्णा के मताबिक तकरीबन 120 से लेकर 130 लाख लोगों की मौत हो गई लोगों को लगा कि युद के बाद शायद मुसीबतें खत्म हो जाएंगी लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं हुआ इसी समय एक शक्स का आगमन हुआ जिसने संघर्ष का एक अनूठा तरीका अपनाया और वह तरीका था सत्याग्रे बच्चो आपने कई बार सत्याग्रे के बारे में सुना होगा और आपको ये भी पता होगा कि सत्याग्रे महात्मा गांधी द्वारा चलाया गया था सत्याग्रे का अर्थ क्या होता है इसका अर्थ है किसी सच या न्याय पुर्ण उद्देश के लिए किया गया शांति पूर्वक आग्रे यानि अपने सच्चे उद्देश्य की पूर्ती के लिए बिना शारिरिक बल और आक्रमक्ता की भावना के अहिंसा के रास्ते पर चलते हुए संघर्ष करना ही सत्याग्रह कहलाता है और यही था महात्मा गांधी का हतियार बच्चो महात्मा गांधी पहले दक्षिन अफ्रीका में थे और 1915 में भारत लोटे थे आपको पता है कि दक्षिन अफ्रीका में जब उन्होंने इनसानी भेदभाव देखा तो उन्होंने वहां की नसलवादी सरकार को अपने सत्याग्रह आंदोलन से हिला कर रख दिया और तब ही महात्मा गांधी ने भारत को आजाद कराने का तरीका भी सोच लिया था भारत में आने के बाद महात्मा गांधी ने कई जगह पर सत्याग्रह आंदोलन चलाए किसानों के संघर्ष को प्रेरित करने के लिए चलाया गया था फिर 1917 में गांधी जी ने एक बार फिर गुजरात के खेडा जिले में ये आंदोलन चलाया इस बार समस्या ये थी कि फसल खराब हो गई थी और महमारी भी फैल गई थी जिसकी वज़े से किसान कर नहीं चुका पा रहे थे कर चुकाने में उन्हें धील मिल सके इसलिए गांधी जी ने ये आंदोलन चलाया और जो तीसरा आंदोलन था बच्चो वो आंदोलन 1918 में एहमदाबाद में सूती कपड़े के कारखानों में काम करने वाले मजदूरों के वेतन को बढ़वाने के लिए चलाया गया ये तीनों ही आंदोलन काफी हद तक सफल हुए और फिर इसी सत्याग्रह को उन्होंने अपना हथियार बना लिया तो बच्चो आओ हम पढ़ते हैं राउल्ट एक्ट के बारे में ये राउल्ट एक्ट क्या था? बच्चो अंग्रेजों ने 1919 में एक कानून पास किया जिसमें उन्हें राजनतिक कैदियों को बिना मुकदमे के दो साल तक बंद रखने का अधिकार मिल गया था महात्मा गांधी ने इसी अन्याएपुर्ण कानून के खिलाफ आवाज उठाई और मानवी अधिकार के लिए अहिंसा यानि बिना लड़ाई जगडे के रास्ते पर चल कर रॉलट सत्याग्रे प्रारंब किया तो बच्चों आप जानना चाहोगे क्या हुआ इस अन्दोलन में लोगों ने अपनी दुकाने बंद कर दी रैलियों और जुलूसों का आयोजन किया गया और सभी लोग हरताल पर चले गए पंजाब के अमरसर शहर के निताओं को हिरास्त में ले लिया गया इसके साथ ही गांधी जी का दिली में प्रवेश बंद कर दिया गया था और फिर एक बहुत ही दुखताई घटना हुई जिसमें 10 अप्रेल को पुलिस ने अमरसर में शांती पूर्वक जुलूस पर गोलिया चला दी जिसके बाद बच्चों लोगों में गुसा बढ़ गया और उन्होंने बैंकों डाखानों और रेलवे स्टेशन आदी पर हमला शुरू कर दिया इन हमलों को देखते हुए जिस्ट्री का सबसे उच्पद का अधिकारी होता है उसी के निर्देश का पालन करना पड़ता है और उस समय ये कमान जनरल डायर को सौपी गई बच्चो अब हम पढ़ते हैं इसी से जूड़ी हुई एक और दर्दनाग घटना के बारे में ये घटना भी अम्रिस्सर में हुई थी और इस घटना को जलियावाला बाग हत्याकांट के नाम से जाना जाता है आईए देखते हैं क्या हुआ था जलियावाले बाग में बच्चो 13 अप्रेल 1919 को अम्रिस्सर के जलियावाला बाग में लोग बैसाखी का मेला देखने के लिए इकटे हुए थे ये मैदान चारों और से बंद था और शहर से बाहर होने की वज़े से वे लोग जान नहीं पाए थे कि मार्शलला लागू हो चुका था जिसके चलते डायर के आदेश पर उसके सिपाहियों ने मासूम लोगों पर अंधा दुन्द गोलियां चला दी जिसकी वज़े से सैकडों लोग मारे गए और सबसे ज़ादा बूढे और बच्चे प्रभावित हुए थे कई लोग वहाँ अपनी जान बचाने के लिए कुए में कूद गए पर वहाँ भी उनकी जान नहीं बच पाई अंग्रेजों ने ये सब लोगों के मन में डर पैदा करने के लिए किया था ताकि भारतिय लोग दोबारा उनका विरोध ना कर सके पर लोगों ने उनके इस कद सारी इमारतों पर हमला शुरू कर दिया और जब गांधी जी को पता चला कि सत्याग्रे को नकारा जा रहा था मतलब लोग सत्य और अहिंसा के रास्ते पर नहीं चल रहे थे तो उन्होंने ये सत्याग्रे वापिस ले लिया बच्चो रावलट सत्याग्रे बहुत बड़ा लेकिन ये अभी कुछ ही शहरों तक सिमित था इसलिए गांधी जी चाहते थे कि वो इससे भी बड़ा आंदोलन करें जिसमें हिंदू मुस्लिम लोगों को साथ लाना जरूरी था तभी कुछ मुस्लिम ने ताओं ने गांधी जी के साथ बंबई में होने वाली शांती संदी के बारे में चर्चा शिरू कर दी ताकि सब मिलकर एक जोठ होकर खिलाफत के लिए आवाज उठा सके तभी गांधी जी ने असहयोग आंदोलन के बारे में सोचा अब हम पढ़ेंगे असहयोग आंदोलन के बारे में गांधी जी ने अपनी प्रसिद्ध पुस्तक हिंद सुराज में कहा था कि भारत में ब्रिटिश शासन भारतियों के सहयोग से ही स्थापित हुआ था अगर हम उन्हें सहयोग देना बंद कर देंगे तो साल भर में ही हमारे देश में सुराज स्थापित हो जाएगा और इसी किताब के अधार पर ही उन्होंने असहयोग आंदोलन करने का फैसला किया इस अंदोलन में गांधी जी सभी भारतिय नागरिकों को इकठा करना चाहते थे और सबसे पहले वो हिंदू मुसल्मानों को एक करना चाहते थे इसके लिए उन्होंने मुसलिम नौजवान नेताओं मुहम्मद अली और शौकित अली की सहायता ली इस अंदोलन के लिए मुसलिम लोगों ने भी महात्मा गांधी जी का सहयोग किया और इसी कारण इस अंदोलन का नाम बदल कर असहयोग खिलाफत अंदोलन रख दिया गया अब इसमें खिलाफत शब्द क्यों जोड़ा गया क्योंकि खलीफा उस समय इसलामिक विश्व के अध्यात्मिक नेता थे अब बच्चों 1921 में जब इस अंदोलन के शुरुआत की गई तो उस समय मुहम्मद अली और शौकत अली ने महात्मा गांधी जी का साथ दिया कई सामाजिक समू भी इस अंदोलन से जुड़ गए परंतु बच्चों लोग अलग-अलग जगय पर इस अंदोलन का अलग ही अर्थ निकाल रहे थे अब हम पढ़ेंगे इस अंदोलन की अलग-अलग धाराओं के बारे में इस आंदोलन की शहरों और गाओं में अलग-अलग स्थिती थी आओ पहले हम पढ़ते हैं कि जब आंदोलन शुरू हुआ तो शहरों में क्या हुआ अजारों बच्चों ने सरकारी स्कूल जाना छोड़ दिया स्कूलों में शिक्षिकों ने इस्तिफा दे दिया वकीलों ने मुकदमे लड़ने छोड़ दिये विदेशी सामान को खरीदना एवं प्रियोग करना बंद कर दिया इसके साथ ही विदेशी कपडों को भी जला दिया गया और बच्चों ये सारी प्रतिक्रिया बहिशकार की थी मतलब असहयों की, साथ ना देने की ये आंदोलन काफी हद तक सफल हुआ लेकिन कुछ समय बाद इसका असर धीमा पढ़ने लगा अब ये धीमा क्यों हो गया था? इसके कई कारण थे पहला कारण था कि जो खादी कपड़ा था वो बहुत महंगा था और हर व्यक्ती खरीद नहीं सकता था इसलिए लोगों ने विदेशी कपड़े खरीदना शुरू कर दिया बच्चों के पास भी कोई दूसरा विकल्प नहीं था सरकारी स्कूल छोड़ने के बाद दूसरी जगा भी तो होनी चाहिए थी न ताकि बच्चे वहां जाकर पढ़ सके वो भी नहीं था इसलिए बच्चों ने स्कूलों में जाना शुरू कर दिया इसके साथ ही वकील भी अदालत में दुबारा दिखाई देने लगे थे अब बच्चों ग्रामेर इलाकों की बात करें तो वहां स्थिती कुछ और ही थी आईए देखते हैं वहां क्या हुआ हम सब जानते हैं कि भारत में ज्यादा तर लोग खेती करते थे और जो खेती करते थे उन्हें ब्रिटिश काल में बेगार मियम का पालन भी करना परता था इसका मतलब है बच्चों बिना पैसे और मजदूरी दिये खेतों में काम करवाना इन सब अत्याचारों को देखते हुए अवद के बाबा राम चंद्र और पंडित जवाहरलाल महरू ने अवद किसान सभा का आयोजन किया जिसमें उन्होंने मांग रखी की बेगार व्यवस्था को खत्म किया जाए लगान कम किया जाए अत्याचारी जमींदारों का सामाजिक भहिशकार किया जाए लेकिन जब असहयोग आंदोनन शुरू हुआ अनेक आदिवासी किसानों ने महात्मा गांधी के संदेश और सुराज का कुछ और ही मतलब निकाल लिया क्योंकि वहां के स्थानिय नेता ने लोगों से कह दिया था कि उनके लगान हटा दिये जाएंगे और जमीन गरीबों में बाट दी जाएगी पर असर में गांधी जी ने ऐसा कुछ नहीं कहा था और इससे उनको ये समझ आ गया कि उनकी बात किसानों तक सही से पहुची ही नहीं है उधारन के लिए आंधिर प्रदेश में गुदेम की पहारियों की बात करते हैं जहां पर 1920 के दशक में गुरिल्ला आंदोलन चला इसमें बच्चों मुख भूमिका निभाने वाले जो थे वो थे सीताराम राजू वे अपने आपको महात्मा गांधी के असहयोग आंदोलन का हिस्सा मानते थे और काफी दिल्चस्प इंसान थे जब पहारों पर बेगार नियम लागू किया गया और एक नए कानून के तहट जंगल में किसी भी काम से जाने पर रोक लगा दी गई तो लोग बहुत निराश हो गए उस समय राजू ही लोगों को उपदेश देते थे और कहते थे कि हिंसा के रास्ते पर चल कर ही सुराज पाया जा सकता है उनकी बाते सुनकर गुदेम विद्रोहियों ने पुल स्थानों पर हमले किये और ब्रिटिश अधिकारियों को मारने की कोशिश भी की इसका परिणाम यह हुआ कि राजू को 1924 में फांसी दे दी गई अब बच्चों आगे चलते हैं और देखते हैं बागानों में काम करने वाले मजदूर सुराज के क्या माएने निकाल रहे थे 1869 के England Immigration Act के तहट बागानों में काम करने वाले मजदूर बिना इजाज़त के वहां से बाहर नहीं जा सकते थे वहां के मजदूरों ने सुराज का मतलब आजादी समझा और वो अपनी मर्जी से बागानों से बाहर जाने लगे परंतु रास्ते में रेलवे और स्टीमरों की हरताल की वज़े से वे सब फस गए पुलिस ने उन्हें पकड़ लिया और बहुत पीटा अब ऐसी स्थिति में महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन को रोकने का फैसला किया इसकी एक और वज़ा भी थी और वे थी चौरी चौरा में हिंसक टक्राव चौरी चौरा बच्चो एक जगा का नाम है जहां पर भरकी हुई भी ने एक पुलिस स्टेशन को जला दिया था इस तरह लोग सुराज के अपने अपने मतलब निकाल रहे थे यह देखते हुए गांधी जी ने एक फैसला लिया कि अब आंदोलन करने से पहले लोगों को आंदोलन के बारे में समझाया जाएगा पढ़ाया जाएगा तरीका क्या होगा के मिलाकों में आंदोलन करना है यह सब बताया जाएगा फिर आंदोलन शुरू किया जाएगा बच्चो जब 1922 में गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस लिया तो कॉंग्रेस के कुछ नेताओं का मानना था कि उन्हें अंग्रेजों के खिलाफ विरोध करते रहना चाहिए क्योंकि अगर विरोध रोका गया तो शायद उन्हें कभी भी स्वतंतृता नहीं मिलेगी और इसके लिए उन्होंने प्रांत में होने वाले परिशद के चुनाव में भाग लेने का सोचा और इस उद्धेश्य से मोतिलाल नहरू और सीयार दास ने मिलकर 1922 में स्वराज पार्टी का गठन किया यानि उन्होंने स्वराज पार्टी बनाई बच्चो आप जानते हों मोतिलाल नहरू पंडित जवाहरलाल नहरू के पिता थे उधर जवाहरलाल लहरू और सुभाष चंद्र जैसे युवा नेता जन आंदोलन की मदद से सुतिंतुरता हासिल करना चाहते थे और अब इस असेहमती के महौल में दो ऐसे कारक थे जिनोंने भारती राजनेती की रूप रेखा एक बार फिर बदल दी और गांधी जी को एक और आंदोलन शुरू करना पड़ा आएए देखते हैं वे कारक क्या थे पहला कारक था विश्व्यापी आर्थिक मंदी और दूसरा कारक था साइमन कमिशन विश्व्यापी आर्थिक मंदी के कारण 1926 में क्रिश्य उत्पादों की कीमतों में भारी गिरावट आ गई और 1930 में तो और भी बुरा हाल हो गया था और क्या हुआ बच्चों कि जो क्रिश्य उत्पाद थे उनकी मांग भी कम हो गई और उनका निर्याद भी कम होने लगा मतलब ये चीजें देश से बाहर बिकनी कम हो गई जिसकी वज़े से किसानों के लिए अपनी उपज बेचना और लगान चुकाना कठिन हो गया इसकी वज़े से गरीबी बहुत बढ़ गई थी पर सरकार ने कर्वसूली में कोई कमी या धील नहीं की थी अब आईए पढ़ते हैं साइमन कमिशन के बारे में ब्रिटेन की सरकार ने राष्टवात के बढ़ते हुए दबाव को देखते हुए एक वैधानिक आयोग का गठन किया वैधानिक आयोग क्या था बच्चों सरल शब्दों में एक तीम तयार की गई ताकि भारत के समिधानिक धांचे में सुधार लाया जा सके पर इस आयोग में सारे लोग अंग्रेज थे एक भी भारतिय नहीं था और इसलिए 1928 में जब ये कमिशन भारत आया तो भारतियों ने इसका डट कर विरोध किया और साइमन कमिशन वापस जाओ के नारे लगाए लाहों में इसी विरोध में जटे भारतियों पर पुलिस ने लाठी चार्च किया जिसकी वज़े से स्वतंतृता सैनानी लाला लाजपत्राय की मौत हो गई यही कारण थे कि महात्मा गांधी ने फिर एक बार जन आंदोलन शुरू करने का फैसला किया और यह आंदोलन था सविने अवग्या आंदोलन अब बच्चों सवी में अवग्या का क्या मतलब है? अवग्या मतलब कानून का पालन ना करना और गांधी जी ने अब यही करने का फैसला किया इस अंदोलन को शुरू करने से पहले गांधी जी ने लौड इर्विन जो उस समय भारत में ब्रिटिश सरकार के प्रतनिधी थे को चेतावनी दी और उनके सामने 11 मांगे रखी उन में से कुछ मांगे सामान्य थी और कुछ किसानों और उध्योग पतियों से जुड़ी थी गांधी जी इन मांगों के जरिये समाज के सभी वर्गों को अपने साथ जोड़ना चाहते थे पर इर्विन ने ये सारी मांगे पूरी करने से इंकार कर दिया गांधी जी ने उन्हें एक और पत्र लिखा जिसमें उन्होंने लिखा कि अगर 11 मार्च 1930 तक उनकी मांगे पूरी नहीं की गई तो वह ये सविन्य अवग्या आंदोलन शुरू कर देंगे लेकिन इर्विन नहीं जुके और इस तरह महत्मा गांधी जी ने आंदोलन शुरू चुना क्योंकि नमक भोजन में प्रियोग होता था और इसे हर व्यक्ति प्रियोग करता था चाहे वो अमीर था चाहे गरीब और दोनों ही इसके लिए कर देते थे अब नमक कानून के तहट नमक बनाने का काम सिर्फ सिरकारी कंपनी ही कर सकती थी इसलिए गांधी जी ने गांधी ने अपने 78 विश्वसनी लोगों के साथ ये पैदल यात्रा 12 मार्च 1930 को शुरू की यह यात्रा साबर मती में गांधी जी के आश्रम से 240 किलोमेटर दूर बांडी नामक तट्यकस्पे में जाकर खत्म होनी थी रास्ते में गांधी जी जहां भी रुखते लोगों को स समझाते और उन्हें शांती पूर्वक ढंग से अंग्रेजों की बात नव मानने के लिए कहते छे अपरेल को दांडी पहुँचकर उन्होंने समुद्र के पानी को उबाल कर नमक बनाना शुरू कर दिया और इस तरह ये आंदोलन शुरू हो गया फिर उस साल बहुत सारा न अंदोलन धीरे धीरे सफल हो रहा है तो उन्होंने इस अंदोलन से जुड़े सभी नेताओं को जेल में डालना शुरू कर दिया ताकि वे सफल ना हो पाएं अपरेल 1930 में अंग्रेजों ने महात्मा गांधी जी के बहुत करीबी साथी अब्दुल गफार को गिरुफतार कर पुलिस ने भीड पर गोलियां चलाई और बहुत सारे लोग मारे गए इसके एक महीने बाद ही गांधी जी को भी गिरुफतार कर लिया गया इससे लोगों का गुस्सा और बढ़ गया और उन्होंने पुलिस्थानों अदालतों और सरकारी भवनों पर हमला शुरू कर दिय इसके साथ साथ जो भी शांती पूर्वक आंदोलन में गांधी जी का साथ दे रहे थे उन पर हमले किये गए और तों और बच्चों को मारा पीटा गया और तकरीबन एक लाख लोगों को गिरुफतार कर लिया गया बच्चों इस थिति को देखते हुए महात्मा गांधी न समझोता कहा गया इस समझोते के तहट गांधी जी ने जेल में डाले गए लोगों को रिहा करवा लिया क्योंकि वो लोगों पर जुल्म नहीं होने देना चाहते थे उसके बाद गांधी जी चाहते थे कि अंग्रेजों कांग्रूस पार्टी और उनके बीच एक सभा हो ताक कोई न कोई नया तरीका निकाला जा सके। समझौते के अधार पर इर्विन ने उनके पक्ष में बोलने के लिए महात्मा गांधी को बचन दिया था। इस समझौते के बार लंदन में एक सम्मेलन रखा गया जहांपर महात्मा गांधी और सरोजनी नाइडू गह पर वहां इर्विन ने उनके लिए कोई पक्ष नहीं रखा जिसके कारण महात्मा गांधी को वापस आना पड़ा और उन्होंने फिर से अवग्या आंदोलन शुरू कर दिया पर साल भर चलने के बाद 1934 तक आते आंदोलन धीमा पड़ गया था क्योंकि लोगों ने भी गांधी जी का स पड़ते हैं पाठ का चाथा भाग सामोहिक अपने पन का भाव अब लोगों में राष्ट्रवाद की भावना पैदा हो चुकी थी वे यह मैसूस करने लगे थे कि वे एक ही राष्ट्र का हिस्सा हैं और ये भावना पैदा हुई थी दो कारणों से पहला कारण था संयूक् संघर्ष यानि मिलकर संघर्ष करना 19-20 सदी में जितने भी आंदोलन हुए थे उन सब में सभी समुदायों ने मिलकर भाग लिया जिससे उनमें अपना पनाया और साथ ही उनमें अपने देश के लिए भाव पैदा हुए अब हम पढ़ेंगे सांस्कृतिक प्रक्रिया ने लोगों के मन में राष्ट्रवात की भावना कैसे पैदा की उस समय लोगों में राष्ट्रवात की भावना लाने के लिए नयों नयों गीत लिखे जाने लगे बहुत सारे चिन बनाए जाने लगे और बहुत सारी ऐसी ची भारत को भारत माता की चवी दी जो ये दर्शाती थी कि भारत हमारी मात्र भूमी है और उसकी स्वतंतृता और सुरक्षा ही हमारा लक्षे है जैसे हम अपने घर पर अपनी माता की सुरक्षा और आधर का ध्यान रखते हैं वैसे ही भारत मा का भी रखना है उन्होंने अपनी मात्र भूमी के लिए वंदे मात्रम गीत भी लिखा इस गीत को बंगाल में स्वदेशी आंदोलन के दोरान खोब गाया गया ये गीत वंदे मात्रम कविता से बनाया गया था इसके अलावा स्वदेशी आंदोलन के दोरान एक तिरंगा बनाया गया जिसे चिन के रूप में प्रियोग किया जाता था इस जंडे में तीन रंग थे हरा, पीला और लाल इसमें आठ कमल के फूल भी लगाए गए थे जो बिटिश भारत के आठ प्रांतों को दर्शाते थे और एक अर्ध चंद्रमा भी था जो हिंदू मुसल्मानों की एकता को दर्शाता था 1921 तक गांधी जी ने भी स्वराच का तिरंगा तयार कर लिया था जिसमें सफेद, हरा और लाल रंग था और इस जंडे के बीच में गांधिवाद के पृतिक चर्खे को जगा दी गई थी जिसे बाद में अशोप चक्र का रूप दे दिया गया इस जंडे का प्रियोग जुलूसों में किया जाने लगा और बच्चों इसी राष्ट्रवाद की भावना ने ही संघर्ष करते हुए लोगों को एक धागे से बांधिया और अंत में उन्हें अपनिवेशिक शासकों से मुक्थ करा दिया इसके अलावा बच्चों एक और साधन था जिसके द्वारा लोगों में राष्ट्रवाद की भावना पैदा की गई लोगों के मन में राश्ट्र के प्रती गर्व पैदा करने के लिए भारत के इतिहास को दोबारा एक नए ढंग से प्रस्तुत किया जाने लगा गौर्व मई प्राचीन युग के बारे में लिखा जाने लगा और लोगों को भारत की महानता और उपलब्धियों पर गर्व महसूस कराया जाने लगा तो बचो ये था राश्ट्रवाद के पीछे का इतिहास उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा और आप देखते हैं इसी के साथ जुड़े कुछ सवाल और साथ ही देखते हैं उनके जवाब तो पहले बचो आपके सामने कुछ वाक्य दिये गए हैं और आपको बताना है कि ये वाक्य सही है या गलत पहला वाक्य है गांधी जी अहिंसा के रास्ते पर चल कर आजादी पाना चाहते थे ये सही है दूसरा वाक्य है लाला लाजपत्राय की मौत गोली लगने से हुई थी तो बचो ये गलत है क्योंकि उनकी मौत लाटी लगने की वज़े से हुई थी गोली लगने की वज़े से आओ अब देखते हैं तीसरा वाक्य, रॉलिट एक्ट 1919 में पास किया गया था, तो बचो यह वाक्य भी सही है, चौथा वाक्य, गांधी जी ने पहली बार सत्याग्रे चम्पारन में शुरू किया, यह वाक्य भी सही है, अगला वाक्य है, पहला विश्वयुद 1918 में शुरू हुआ था, यह वाक्य बच्चो गलत है, क्योंकि पहला विश्वयुद 1918 में नहीं, बलकि 1914 में शुरू हुआ था, बच्चो दूसरे प्रश्ण में आपको दिये गए उत्रों में से सही उतर के आगे निशान लगाना है, पहला प्रश्ण है, गांधी जी के पुस्तक का क्या नाम था, हिंद स्वराज या स्वराज, तो बच्चो इसका उत्तर है, हिंद स्वराज, दूसरा प्रश्ण है, मोती लाल नहरू, पंडित जवाहा लाल नहरू के क्या लगते थे, और आपके पास विकल्प है, भाई, पिता, तो इसका उत्तर है, पिता, तीसरा प्रश्ण जलियां वाला बाग हत्याकांट कब हुआ था? 13 अप्रेल 1919 या 15 अगस्त 1947 तो इसका उत्तर है 13 अप्रेल 1919 और अब चौथा सवाल असरयोग आंदोलन के दौरान महात्मा गांधी के किस करीबी साथी को गिरुफतार किया गया था? और आपके विकल्प है अब्दुल गफार या शौकत अली? तो बच्चो इसका उत्तर है अब्दुल गफार पांचमे प्रेश्ण को देखते हैं और सहयोग आंदोलन में किन दो मुस्लिम नौजवान नेताओं ने महात्मा गांधी जी का साथ दिया था? आपके पास विकल्प है अब्दुल अली मुहम्मद अली और मुहम्मद अली शौकत अली तो बच्चो इसका उत्तर है मुहम्मद अली शौकत अली और ये है आपका छठा सवाल सविने अवग्या का क्या अर्थ था? और विकल्प है कानून को ना मानना या शांती पूर्वव धंग से रहना तो उत्तर है कानून को ना मानना अब देखते हैं सात्वा सवाल सविने अवग्या आंदोलन के दोरान महात्मा गांधी जी के साथ लंदन में सभा के लिए कौन गया था सीता राम राजू सरोजनी नाइडू तो आपका उत्तर है सरोजनी नाइडू आठ्वा सवाल साइमन कमिशन भारत कब आया था और विकल्प है 1928 या 1930 तो आपका जवाब है 1928 अब आखरी सवाल स्वतिंत्रता सैनानियों द्वारा तैयार किये जंडे में अर्थ-चंद्र क्या दर्शाता था एकता या बलिदान और बचो इसका उत्तर क्या है इसका उत्तर है एकता तो बच्चो इसी के साथ आज का ये अध्या यहीं समाप्त होता है देखने और समझने के लिए धन्यवाद